हेलो एवरीवन, आज है 23 मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Ashok Leyland के बारे में। देखिए, Ashok Leyland के क्वार्टर फोर के नतीजे आ चुके हैं और अच्छे आए हैं, जो एस्टिमेट था उससे भी बेहतर आए हैं। वीडियो में बातचीत करेंगे उसके बारे में, साथ में ये भी डिस्कस करेंगे एक सौ पचास रुपये का ये शेयर क्या खरीदारी के लिए अट्रैक्टिव है भी कि नहीं, और लॉन्ग टर्म का आउटलुक क्या हो सकता है। जिस ईवी की हम इतनी ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की, वहाँ पर ये झंडे गाड़ भी सकता है कि नहीं। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Ashok Leyland का शेयर अभी ट्रेड कर रहा है एक सौ पचास रुपये के आसपास। आज ना ही कोई इतनी बड़ी तेज़ी आई है, ना ही कोई इतनी बड़ी गिरावट आई है, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि थोड़ा बहुत करेक्ट हुआ ज़रूर था ये अपने हाई प्राइस से, और नतीजे जो आए हैं जो कि उतने ख़राब नहीं हैं। लेकिन वैसे भी नहीं है कि आप एक बहुत बड़ा शूटअप देख लो शेयर प्राइस में। हाँ, एक दो परसेंट की तेज़ी आप देख सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको एकदम से कोई बड़ा नंबर देखने को मिल जाए, ऐसा मुझे नहीं लगता है अभी शॉर्ट टर्म के लिए। लेकिन हाँ, लॉन्ग टर्म के लिए मैं मानता हूँ कि कंपनी अच्छी है। रिजल्ट्स के बारे में बात करें उससे पहले पिछले एक महीने का अगर हम नंबर देखें तो भैया तेज़ी है पिछले एक महीने में। और देखो, ये एक्सपेक्टेड था। एक चीज़ हमेशा याद रखो, मार्केट ऑलरेडी अज्यूम कर लेता है कि यार ऐसे नंबर्स आएंगे, और अगर वैसे नंबर्स आते भी है या फिर उससे थोड़े से ज़्यादा भी नंबर आ जाते हैं ना, तो उसकी तेज़ी ना आपको उससे पहले से ही देखने को मिल जाती है। ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है कि जब नंबर आए तब तेज़ी देखने को मिलेगी, ऐसा नहीं होता। तो ऑलरेडी ये भागना शुरू कर चुका था, तो जो रिजल्ट्स आए हैं उनके उस हिसाब से उसने तेज़ी दिखा दी है ऑलरेडी। तो जाहिर सी बात है, अब यहाँ से आप ये नहीं कह सकते कि यहाँ से ये और पाँच दस परसेंट भाग जाएगा कल जब बाजार खुलेगा, ऐसा नहीं होगा। एक दो परसेंट डेफिनेटली ये दिखा सकता है, लेकिन कोई बहुत बड़ा शूटअप नहीं आएगा। यहाँ पर पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो साढ़े सात परसेंट की तेज़ी है। इस बीच तेज़ी भी आई, गिरावट भी आई, तेज़ी भी आई, गिरावट भी आई, फिर से तेज़ी बनी है यहाँ पर। और देखिए, इससे पहले भी ये एक सौ पचास रुपये से ऊपर जा चुका है, और जब भी वहाँ पर गया है या ठंडा ज़रूर पड़ा है ये। इससे पहले कई बार ऐसा हुआ कि एक सौ पचास पे गया, वापस एक सौ चालीस पे चला गया, वापस एक सौ पचास पे गया, वापस एक सौ चालीस पे गया, वापस गया, वापस नीचे आया, वापस ऊपर पहुंचा, वापस नीचे आया। तो पहली चीज़ तो ये कि एक सौ पचपन, एक सौ पचास का जो लेवल है वो डेफिनेटली एक रेजिस्टेंस के तौर पर इनके लिए काम कर रहा है। अगर इसको तोड़ के ऊपर की तरफ जाएगा तो एक ब्रेकआउट दे देगा, लेकिन अगर नहीं देगा तो वापस एक सौ चालीस रुपये का मुंह देखने भी चला जाएगा ये। कंपनी के बारे में अगर हम बात करें तो इनके जो क्यू फोर के रिजल्ट्स आए हैं, प्रॉफिट में चार एक्स, फोर एक्स तेज़ी आई है, और जो एस्टिमेट था उसको भी बीट कर दिया है इसने। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो साढ़े सात सौ करोड़ का मुनाफा इसने कमा कर दिया है, जो कि बहुत अच्छा है, क्योंकि पिछले साल इसी क्वार्टर में प्रॉफिट एक सौ चालीस करोड़ का था।
तो उसके मुकाबले तो बेहतर है। रेवेन्यू में भी बहुत बड़ी तेज़ी आई है, 13,200 करोड़ का इनका रेवेन्यू रहा है, 33% जंप आया है, क्योंकि इससे पहले पिछले साल इसी क्वार्टर में 10,000 करोड़ से भी कम का रेवेन्यू था। तो बेहतर चीज़ है कि भैया प्रॉफिट भी बढ़े हैं, रेवेन्यू भी बढ़े हैं, और ये बड़ी बात है। तो कंपनी वाज एक्सपेक्टेड, देखो एक्सपेक्टेड क्या था कि, कि इनका प्रॉफिट कितना होगा, तो एक्सपेक्टेड था कि 623 करोड़ का प्रॉफिट करेगी ये कंपनी और 11,865 करोड़ के आसपास का इनका रेवेन्यू होगा, लेकिन प्रॉफिट 623 करोड़ के बदले 750 करोड़ का दिखा दिया और रेवेन्यू 11,800 करोड़ के बदले इसने दिखा दिया 13,200 करोड़। तो एक्सपेक्टेशन से भी अच्छे नतीजे आए हैं, जो डेफिनेटली शानदार है। दूसरी तरफ डिविडेंड भी अनाउंस हुआ है दो रुपये साठ पैसे का, जो कि अच्छा डिविडेंड है, ख़राब नहीं है, बेहतर डिविडेंड मैं कहूँगा इसको, क्योंकि जब बीच में अच्छे प्रॉफिट्स नहीं हो रहे थे तो डिविडेंड उतना पे नहीं कर रहा था ये, अब दोबारा से पे कर रहे हैं और अच्छा पे कर रहे हैं, जो कि बेहतर चीज़ है। कंपनी ट्रक मार्केट शेयर की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी क्यू फोर में इंप्रूवमेंट हुआ है, improve to thirty two point seventy percent as against thirty point sixty percent. देखो पिछले साल इसी क्वार्टर में इनका जो ट्रक मार्केट शेयर है ना वो 30% के आसपास था, आज वो 32% के आसपास है, जो कि अच्छी बात है। इवन बस मार्केट शेयर जो है वहां पर भी इंप्रूवमेंट आया है, 26% से 27% पर आया है, और ये अच्छी बात है यहाँ पर कि देखो यार मार्केट शेयर बढ़ रहा है, ये डेफिनेटली एक अच्छा साइन ही मैं कहूँगा यहाँ पर, और धीरे धीरे ये बढ़ते रहना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं, नहीं होना चाहिए कि एक दो क्वार्टर बढ़े फिर बाद में घटना शुरू हो गए। परफॉर्मेंस को लेकर Ashok Leyland की अगर हम बात करें तो डेफिनेटली पिछले कुछ क्वार्टर्स में इसने अच्छा परफॉर्म किया है, खास करके क्वार्टर थ्री और इस क्वार्टर फोर में अच्छा परफॉर्मेंस आया है, और उम्मीद करेंगे कि कंपनी ऐसे ही परफॉर्मेंस दिखाए। और जहां तक बात है कंपनी के ईवी को लेकर, मैं मानता हूं कि हाँ वहां पर भी कंपनी अच्छा काम करेगी। मैनेजमेंट की तरफ से कमेंट्री आई कि it has been a truly wholesome performance, we have been able to achieve growth in market share across the geographical and across the product segment along with the significant improvement in our profitability. ये कंपनी की जो सीईओ है उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट आया है। He further added that the company has generated close to rupees 2287 crore of cash this quarter owing to better profit and focusing management of working capital. ये बड़ी बात है कि भाई कंपनी कैश जनरेट कर रही है, बेहतर परफॉर्मेंस दिखाया है इसने। जहां तक बात करें Ashok Leyland की, तो पैसा बना कर दिया है, एक साल में भी पैसा बना है, छः महीने में भी बना है, ए-, एक महीने में भी बना है, 3 साल में भी बना है, 5 साल में भी, भी बना है। हालांकि 5 साल का रिटर्न उतना अच्छा नहीं लगेगा आपको। और जहाँ तक बात करी जाए कंपनी की, तो यार देखो मार्केट शेयर इसका 45,000 करोड़ तक पहुंच चुका है, लेकिन पहले पी सस्ता था, पी महंगा हो चुका है, 71 का हो चुका है। और यही वजह है कि भैया जब भी पाँच एक एक सौ पचास से एक सौ पचपन के बीच में गया है ना, एक रेजिस्टेंस बैठा है वहाँ पर और शेयर गिरा है क्योंकि थोड़ा सा महंगा हो जाता है। जहाँ तक बात करी जाए आरओई उतना अच्छा नहीं रहा, ले-, लेकिन मैं फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट को यहाँ पर ध्यान में रख रहा हूँ, इनका ईवी वाले परफॉर्मेंस को ध्यान में रख रहा हूँ। जहाँ तक बात है डिविडेंड की, तो हालांकि 2021 में इसने पे किया था सिर्फ 60 पैसे का, 2022 में सिर्फ एक रुपये का ही पे किया है, इस बार दो रुपये साठ पैसे का, मतलब डिविडेंड बढ़ाया है क्योंकि कंपनी के प्रॉफिट्स बढ़े हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इससे पहले कंपनी एक कुछ क्वार्टर लॉस में भी रही, एक सौ तेरह करोड़, एक सौ तेरह करोड़ का लॉस था, इससे पहले के क्वार्टर में और ज़्यादा लॉस था। फिर 155 करोड़ प्रॉफिट रहा, फिर 22 करोड़ का प्रॉफिट रहा, फिर 185 करोड़ रहा और अभी लास्ट क्वार्टर में 350 करोड़ रहा और अभी सीधा बढ़ के 750 करोड़। और रेवेन्यू अगर आप देखो जो पहले 6000 करोड़ थे वो बाद में बढ़ के 9000 है, फिर 8400 रहे, फिर 9600 करोड़ रहे, फिर 10400 करोड़ है और अभी से सीधा 13000 करोड़ का रेवेन्यू तो बढ़ रहा है, डेफिनेटली बढ़ रहा है और एक अच्छा साइन है मेरे हिसाब से। लेकिन हाँ, अब इस तरीके से ग्रोथ दिखनी चाहिए क्योंकि देखो इससे पहले अगर हम देखें ना तो Ashok Leyland में ये था कि रेवेन्यू बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। आपको देखो 2018 और 2019 में रेवेन्यू जो था वो 30,000 और 33,000 करोड़ का था, लेकिन 20 में 21 पे आ गया और 21 में तो और कम हो गया, 19,000 पे आ गया। तो ये घटा था इनका रेवेन्यू और यही वजह है कि शेयर प्राइस भी जो था ना आपको एक बड़े करेक्शन दिखाते हुए नजर आए थे। 2018 से देखो 2020 तक करेक्शन वाला टाइम था, ये बड़े करेक्शंस देखने को मिल रहे थे हमें। यहाँ पर और बड़ा करेक्शन था 2018, एक सौ साठ रुपये का शेयर था, गिरा था ये, और बाकी की जो कसर थी वो कोविड ने पूरी कर दी थी यहाँ पर। Ashok Leyland के बारे में अगर हम बात करने जाए तो देखो कंपनी में सबसे पहले अगर मैं शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें तो प्रमोटर के पास 51.53% की होल्डिंग है, प्रमोटर की 19.04% की होल्डिंग गिरवी है, पहले 17.84 थी, बाद में 19 मतलब और होल्डिंग और शेयर गिरवी रखे इन्होंने। और जहाँ तक बात करें पब्लिक की तो 11.38% की होल्डिंग है उनके पास, 14.85% की होल्डिंग एफ आई के पास है, 14.52% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, 5.81 इंश्योरेंस कंपनी, मतलब बड़े बड़े फंड हाउस भी बहुत बड़ी क्वांटिटी यहाँ पर लेकर बैठे हुए हैं। देखिए मुझे Ashok Leyland अच्छी लगती है कंपनी, बस खरीदारी वाला प्राइस सही होना चाहिए। मुझे 150 से 155 का प्राइस उतना ज़्यादा सही नहीं लगता है, मतलब कि उतना ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं करता है, खास करके जिस कंडीशन में है ये शेयर उसको ध्यान में रखते हो रिजल्ट डेफिनेटली अच्छे आए हैं, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से और बेहतर ही आएंगे। एक दो क्वार्टर का बीच में ख़राब आए तब हालत पलट सकते हैं, लेकिन हम मैं मान के चलूँगे भाई अच्छे ही आएंगे आने वाले दौर में। लेकिन फिर भी जिस तरीके से वैल्यूएशन को अगर मैं देखूँ यहाँ पर थोड़ा सा महंगा ज़रूर है ये। और जहाँ तक बात है ख़रीदारी को लेकर, मैं अभी भी वेट करूँगा एक सौ पैंतीस रुपये के लेवल का। अगर वहाँ पर जाता है तो ख़रीदारी के मौके डेफिनेटली बनेंगे। 130 135 का लेवल डेफिनेटली अट्रैक्टिव लग रहा है मुझे। 150 मैं अभी शॉर्ट टर्म के लिए अवॉइड करूँगा यहाँ पर, लेकिन अगर आपके पास है तो रखे रहो, ठीक है, बेचने की ज़रूरत नहीं है, रखे रहो इसको। लेकिन अगर मान लीजिए कि गिरावट आती है, देखो यूएस बाजार में मैं मान के चल रहा हूँ कि यार एक दो हफ्तों में कोई बड़ी हलचल आएगी ज़रूर वहाँ पर, और अगर वहाँ पर कुछ हलचल होगी तो इसका असर सीधा भारत पे क्या पूरे ग्लोबल पे पड़ने वाला है। तो मार्केट उस हिसाब से करेक्शन दिखाएगा तब, और तब खरीदारी के बेहतरीन मौके बाज़ार आपको देने वाला है, तो नज़र होनी चाहिए आपकी। और देखो यार होता पता है क्या है, जब शेयर भागना शुरू करते हैं तो लोग सब खरीदारी करने लग जाते हैं, भले ही महंगा मिल रहा हो, ठीक है, लेकिन जब गिरावट आती है ना तब लोग डर जाते हैं, तब लोग कहते हैं कि अभी और गिरेगा, अभी और गिरेगा, अभी और गिरेगा, लेकिन एक पॉइंट पे आगे वो ज़्यादा गिरता नहीं है। तो यहाँ पर मेरा ये कहना है कि 130 135 का जो रेंज है वो मुझे पसंद है, वहाँ पे थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करने के मौके बनेंगे। और मान लो कि और ज़्यादा ख़राब गिरावट आती है तो नीचे के लेवल पर ऐड करने के मौके बनेंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म का खिलाड़ी है, डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में पोटेंशियल ज़रूर है कि आपको दोबारा से 160 180 का रेंज दिखा देगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। इसके अलावा जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूं एनालिसिस के लिए, Trade Brains, अगर आप भी इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code इस्तेमाल करोगे HSA20 तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। वीडियो को एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो चैनल। अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Ashok Leyland के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.